Hello friends, I am doctor Taruna Vats, welcome on Unacademy. आज के इस लेसन में हम इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ को कवर करेंगे। RAS 2018 का प्रीलिम्स का सिलेबस अब आउट हो चुका है। उसके लास्ट टॉपिक को हम इसमें बेसिकली कवर कर रहे हैं। लास्ट टॉपिक में हमें कवर करना है इंपॉर्टेंट प्लेसेस, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ और स्पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटीज़ को। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप रेट रिव्यू रिकमेंड ज़रूर करें। तो आइए हम इसे स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, ये मेरे बारे में थोड़ी इंट्रोडक्शन है। मैं एक Dental सर्जन हूँ और unacademy पर वेरीफाइड एजुकेटर। स्टार्ट करते हैं। 2017 का Rajasthan अनमोल रतन अवार्ड दिया गया है चुरू की रहने वाली है कार रेसर शीतल डुगर को, राइट। ये इनकी पिक्चर है यहाँ पर, जिससे हमें याद रहेगा ये, राइट। और ये अवार्ड दिया जाता है कमला गोयंका फाउंडेशन के द्वारा, मुंबई बेस्ड ये फाउंडेशन है। और ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड जो है वो दिया गया है प्रतापगढ़ के रहने वाले हैं, एंटरप्रीनियर हैं ये कल्पेश राज सोनी, यंग एंटरप्रीनियर हैं। इनको ये अवार्ड दिया गया है क्योंकि इन्होंने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सेक्टर में बहुत अच्छा काम किया है। डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के अंदर इन्होंने यूथ को, both boys as well as girls को इन्होंने काफ़ी एम्पावर किया है, इसलिए इन्हें ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड दिया जाता है पीस एंड डिप्लोमेट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जो भी यूथ को एम्पावर करने में अपना रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन देते हैं उन्हें ये अवार्ड दिया जाता है, राइट। तो प्रतापगढ़ के कल्पेश राज सोनी को इस अवार्ड के लिए सेलेक्ट किया गया है। RPSC के नए चेयरमैन नियुक्त किया गया है ढोलपुर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं डॉक्टर राधे श्याम गर्ग को, राइट। ये अपॉइंटमेंट इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ही रेयर ऐसा होता है कि RPSC के चेयरमैन की जो पोस्ट है इस पर किसी भी नॉन एडमिनिस्ट्रेटिव पर्सन को अपॉइंट किया जाए। मोस्टली यहाँ पर जो है सिविल सर्विसेज सिविल सर्विसेज के जो ऑफिसर्स होते हैं उन्हें ही अपॉइंट किया जाता है, राइट। और ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो ऑर्गेनाइजेशन है उससे एसोसिएटेड है, काफ़ी सोशल वर्क भी करते हैं। इनका टेन्योर रहेगा सिक्स मंथ्स, क्योंकि उसके बाद सिक्स मंथ्स कंप्लीट होने पर इनकी एज हो जाएगी सिक्सटी टू ईयर्स, जो कि RPSC के चेयरमैन या मेंबर्स जो हैं उनकी एज अगर सिक्सटी टू ईयर्स हो जाए तो उन्हें रिटायर होना पड़ता है। तो इससे हमें ये भी याद हो गया है कि RPSC के जो चेयरमैन और मेंबर्स हैं उनके टेन्योर में एज कितनी है, सिक्सटी टू ईयर्स। उसके बाद Rajasthan की जो आईएलडी स्किल्स यूनिवर्सिटी है ये कंट्री की, हमारे इंडिया की फर्स्ट स्किल यूनिवर्सिटी है, राइट। इसका पूरा नाम है Rajasthan institute of leadership development university, short में इसे रिसू भी कहा जाता है। जयपुर के जमदोली में ये लोकेटेड है। तो इसके फर्स्ट वाइस चांसलर जो है वो नियुक्त किया गया है RPSC के ही हमारे फॉर्मर चेयरमैन हैं डॉक्टर ललित पवार, आप सभी जानते होंगे इन्हें, ठीक है।
Rajasthan के पास प्राइवेट स्किल्स यूनिवर्सिटी भी है जिसका नाम है भारतीय स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी और ये एक स्विस डुअल सिस्टम पर बेस्ड है, राइट। तो हम इससे हमें ये भी याद हो गया कि Rajasthan की जो स्किल्स यूनिवर्सिटी है ये इंडिया की भी फर्स्ट स्किल्स यूनिवर्सिटी है। उसके बाद जोधपुर टूरिस्ट गाइड एसोसिएशन ने अपने साथ बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान को एसोसिएट किया है, इन्हें ऑनररी मेंबरशिप दी है, बैज प्रोवाइड किया है। इससे हम जानते हैं जब भी कोई पर्सनैलिटी जो है किसी भी एसोसिएशन के साथ अटैच होती है तो वहाँ के उस सेक्टर को काफ़ी बूस्ट मिलता है। तो इसीलिए जोधपुर टूरिस्ट गाइड एसोसिएशन ने टूरिज्म सेक्टर को प्रमोट करने के लिए इन्हें ऑनररी मेंबरशिप और बैज जो है प्रोवाइड किया है, right. Jodhpur tourist guide association के जो प्रेजेंट चेयरमैन हैं वो हैं रतन सिंह। उसके बाद यूथ कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि बहामास में ऑर्गेनाइज हुए थे, तो उसमें इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने धनराज चौधरी को शेफ डी मिशन जो है वो अपॉइंट किया था, राइट। शेफ डी मिशन क्या होता है? जब भी किसी इंटरनेशनल लेवल पर जो भी नेशनल टीम को रिप्रेजेंट करते हैं, राइट, सब कुछ वहाँ का कैसे देखना है, कैसे मैनेज करना है, उसे हम कहते हैं शेफ डी मिशन। तो पूरे एशिया को इन्होंने यूथ कॉमनवेल्थ गेम्स में रिप्रेजेंट किया था मिस्टर धनराज चौधरी ने, राइट। तो पूरे एशिया की तरफ से ये क्या थे, शेफ डी मिशन थे। और भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पोजीशंस पर कार्यरत हैं, जैसे कि इंटरनेशनल टेबल टेनिस की जो फेडरेशन है उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में इनको अपॉइंट किया गया है और लगातार सेकेंड टाइम इनको अपॉइंट किया गया है। पहले फोर इयर्स के लिए रहे थे, उसके बाद इन्हें अभी सेकेंड टाइम भी सेलेक्ट किया गया है। उसके बाद स्टेट इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट किया गया है प्रेम सिंह मेहरा को। ये सिक्स्थ जो है स्टेट कमिश्नर रहेंगे, राइट। अपनी पोस्ट को होल्ड करेंगे ये या तो फाइव इयर्स तक या फिर इनकी एज सिक्सटी फाइव ईयर्स, दोनों में से जो भी चीज़ पहले हो जाएगी तो उसके बाद इन्हें रिटायर होना होगा, ठीक है। तो इससे हमें याद हो जाता है स्टेट इलेक्शन कमिश्नर का टेन्योर कितना है Rajasthan में, या तो फाइव ईयर्स है या फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स ऑफ एज है। जबकि RPSC के चेयरमैन और मेंबर्स का टेन्योर कितना है, कौन सी एज है उसमें, सिक्सटी टू ईयर्स, राइट। इस समय चीफ इलेक्शन ऑफिसर जो है वो कौन है इस कमीशन के, वो है अश्विनी भगत। उसके बाद कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में जो कि चेस की कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप थी, इसमें तीसरी बार लगातार हैट्रिक बनाई है अभिजीत गुप्ता ने, राइट। कॉन्सिक्यूटिवली जो है ये थर्ड टाइम विनर रहे हैं। इन्होंने इस बार डिफीट किया ऑस्ट्रेलिया के अलेक्जेंडर वोल को। तो हमें याद रखना है कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप को विन किसने किया है, अभिजीत गुप्ता ने।
उसके बाद है forty fourth junior national swimming championship, ये ऑर्गेनाइज हुई थी पुणे में। इसमें Rajasthan के भीलवाड़ा की रहने वाली हैं, बेसिकली शाहपुरा से बिलोंग करती हैं, स्विमर है फिरदौस कायम खानी। तो इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। क्या जीता है इन्होंने? सिल्वर मेडल। और ये Rajasthan में काफ़ी वेट करना पड़ा है कई सालों तक हमें कि स्विमिंग के अंदर जो है Rajasthan का नाम हो, तो इन्होंने काफ़ी जो है Rajasthan का नाम को बढ़ाया है। नॉट ओनली सिल्वर मेडल, इन्होंने नेशनल जूनियर जो चैंपियनशिप ऑर्गेनाइज की गई थी जुलाई 2017 में, इसमें इंडिविजुअल कैटेगरी में 400 मीटर की जो होती है उसमें गोल्ड मेडल जीता है, 200 मीटर जो बटरफ्लाई होती है उसमें सिल्वर मेडल, 100 मीटर बटरफ्लाई में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, राइट। यानी कि तीन अलग अलग कैटेगरीज में इन्होंने तीनों ही मेडल हासिल किए हैं, राइट। तो फर्स्ट वुमेन स्विमर हैं ये Rajasthan से जिन्होंने नेशनल इवेंट्स में तीनों के तीनों मेडल्स हासिल किए हैं, राइट। और नेशनल स्विमिंग चैंपियनशिप में जयपुर की रहने वाली हैं, इन्होंने भी दूसरे मेडल्स जीते हैं, सृष्टि टंडन और अंजलि। ओके, तो ये हमारी आज की कुछ फेमस पर्सनैलिटीज थी। एक बार क्विक रिकैप देखते हैं जिससे हमें ये अच्छे से याद हो जाएंगी। Rajasthan अनमोल रतन अवार्ड विनर हैं, कार रेसर हैं शीतल डूगर, राइट, चुरू की रहने वाली हैं और ये अवार्ड दिया जाता है कमला गोयनका फाउंडेशन के द्वारा, मुंबई बेस्ड ये फाउंडेशन है। और ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड दिया गया है यंग एंटरप्रीनियर को कल्पेश राज सोनी, ये प्रतापगढ़ के रहने वाले हैं, राइट। और ये अवार्ड दिया जाता है पीस एंड डिप्लोमेटिक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जो भी यूथ की एम्पावरमेंट में मेजर कंट्रीब्यूशन अपना प्रोवाइड करते हैं। तो कल्पेश राज सोनी जो है इनका कंट्रीब्यूशन किसमें रहा है? डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहत inter sorry information technology sector में इन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। उसके बाद है न्यू चेयरमैन RPSC के कौन हैं? डॉक्टर राधेश्याम गर्ग, धौलपुर के रहने वाले हैं, आरएसएस से एसोसिएटेड हैं, राइट। और इनका टेन्योर रहेगा सिक्स मंथ्स, क्योंकि तब इनकी सिक्सटी टू ईयर्स की एज कंप्लीट हो जाएगी। Rajasthan की आईएलडी स्किल्स यूनिवर्सिटी, जो कि इंडिया की भी फर्स्ट स्किल्स यूनिवर्सिटी है, कहाँ पर लोकेटेड है? जयपुर के जमदोली एरिया में ये लोकेटेड है, राइट। इसके फर्स्ट वीसी सेलेक्ट किया गया है RPSC के former chairman doctor Lalit Pawar को। जोधपुर टूरिस्ट गाइड एसोसिएशन ने जो है ऑनररी मेंबरशिप और एक बैज प्रोवाइड किया है बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान को। उसके बाद यूथ कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि बहामास में ऑर्गेनाइज हुए थे, उसमें इंडिया की तरफ से धनराज चौधरी जो है Rajasthan के रहने वाले हैं, इन्हें शेफ डी मिशन अपॉइंट किया गया। ये इंटरनेशनल लेवल पर पूरे एशिया को रिप्रेजेंट करेंगे। उसके साथ साथ इंटरनेशनल टेबल टेनिस जो फेडरेशन है उसकी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के भी ये मेंबर हैं। स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जो है अपॉइंट किया गया है sixth state election commissioner Prem Singh Mehra को, और इनका टेन्योर रहेगा फाइव इयर्स और सिक्सटी फाइव इयर्स ऑफ एज, जो भी दोनों में से पहले होगी।
चेस कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप जो है उसमें हैट्रिक बनाई है अभिजीत गुप्ता ने। किसने हैट्रिक बनाई है? अभिजीत गुप्ता ने। उसके अलावा forty fourth junior national swimming championship हुई थी जुलाई 17 में। इसमें Rajasthan को जो है कई सालों के इंतजार के बाद मेडल मिला है। शाहपुरा भीलवाड़ा की रहने वाली हैं फिरदौस कायम खानी, इन्होंने इसमें सिल्वर मेडल जीता है। इसके साथ साथ इन्होंने इसी चैंपियनशिप में गोल्ड जीता है 400 मीटर की इंडिविजुअल कैटेगरी में, सिल्वर 200 मीटर बटरफ्लाई में और ब्रॉन्ज 100 मीटर बटरफ्लाई के अंदर, राइट। और ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि फर्स्ट वुमेन स्विमर कौन है Rajasthan से जिन्होंने किसी भी नेशनल इवेंट पर तीनों ही मेडल्स हासिल किए हो, तो वो होंगी फिरदौस खयम खानी, राइट। और दूसरी जिनको मॉडल मेडल्स मिले हैं नेशनल स्विमिंग चैंपियनशिप में वो है सृष्टि टंडन और अंजलि। हमें बेसिकली इनका नाम याद रखना है। ओके, आई होप आपको ये लेसन अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट लेसन में कुछ और इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ को हम कवर करेंगे, तो प्लीज़ आप रेट रिव्यू रिकमेंड करें, अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देते रहें, मुझे सपोर्ट कीजिए लेसन्स को और फॉलो करें। Thank you so much, have a nice day, take care.